Hi everyone, this is Anjana Thakur. Welcome to our channel sports and physical education. और आज हम करने वाले हैं Combination Tournament के बारे में। इससे पहले हमने नॉकआउट के बारे में पढ़ा था, लीग tournament के बारे में पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आप पहले उन वीडियोस को जाके देखिए, तभी आपको ये वाली वीडियो समझ में आ जाएगी। अब क्योंकि Combination Tournament क्या होते हैं, इसमें दो tournament का मिक्सचर होता है। इसमें नॉकआउट और लीग tournament इकट्ठे करवाए जाते हैं, जैसा इसका नाम से ही पता चल रहा है, Combination Tournament. दो tournament का इसमें कॉम्बिनेशन होता है, लीग और नॉकआउट tournament का। और इस तरह के tournament तब करवाए जाते हैं जब हमारे पास नंबर ऑफ टीम ज़्यादा होती है। और हमारे और इस तरह के जो tournament होते हैं ये जोन में करवाए जाते हैं, ग्रुप में, छोटे छोटे ग्रुप में बांटकर इस तरह के tournament करवाए जाते हैं। और ये रिकमेंड किए जाते हैं inter school tournament, district, state, zone, इस तरह के जो tournament होते हैं वो Combination Tournament के थ्रू करवाए जाते हैं, क्योंकि इसमें टाइम और मनी सेव होता है। और ये चार तरह से करवाए जाते हैं। इसके टाइप कितने होते हैं? फोर टाइप इसके होते हैं। एक होता है Knockout Cum Knockout और knockout cum league, league cum league और League Cum Knockout. ये चार इसमें टाइप रहते हैं। सबसे पहले हम करते हैं knockout cum knockout tournament के बारे में। जैसा देखिए इसमें सबसे पहले क्या होगा, नॉकआउट tournament हो गए और फिर से यहाँ पर नॉकआउट tournament हो गए। जो भी यहाँ पर पहले नॉकआउट के अंदर जीत जाती हैं उनकी विनर का फिर से यहाँ पर नॉकआउट करवाया जाएगा। तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं सिक्सटीन टीम का, सोलह टीमों का एक एग्जाम्पल करके हम इसका फिक्चर बनाते हैं। सबसे पहले देखिए हम क्या करेंगे, जोन में इसको बांट देंगे, सोलह टीमों को ग्रुप में हम बांट देंगे। जैसे चार ग्रुप इसके बन जाएँगे, group A, group B, group C, group D, या फिर zone A, zone B, zone C या जोन डी, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। और हर एक जोन के अंदर हमारे पास चार चार टीमें रहेंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से मैंने लिख दिया है, चार चार टीमें हर एक ग्रुप में रहेंगी और इनका आपस में अब नॉकआउट मैच करवाया जाएगा। अब क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ टीम कितनी है, फोर टीमें हमारे पास हर एक ग्रुप के अंदर है, तो हमारे तो हमें यहाँ पर क्या बाई देने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हमारे पास जो नंबर ऑफ टीम है वो क्या है, टू की पावर की फॉर्म में है। Two, four, eight, sixteen, thirty two, ये होती है टू की पावर की फॉर्म। और हमारे पास जब नंबर ऑफ टीम टू की पावर की फॉर्म में होती है तो हमें यहाँ पर बाई देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो हम इसको सीधे ही इनका आपस में मैच हो जाएगा, वन का टू के साथ, थ्री का फोर के साथ, और इस तरह से फिर कोई एक टीम जीत कर आगे निकल जाएगी, फिर उनका आपस में मैच होगा और कोई एक विनर बन जाएगा। तो ये है हमारा ग्रुप ए का विनर, जो टीम नंबर थ्री है वो ग्रुप ए की विनर हमारे पास यहाँ पर हो जाती है। और इसी तरह से हम हर ग्रुप में चार चार टीमों का नॉकआउट मैच यहाँ पर करवा देंगे और कोई एक विनर हमें मिल जाएगी। अब जो यहाँ पर ये विनर है, जैसे थ्री है, सेवन है, इलेवन, फिफ्टीन, इनका आपस में फिर से यहाँ पर क्या होगा, नॉकआउट मैच फिर से यहाँ पर करवाया जाएगा। तो इस तरह से हम इनको लिख लेते हैं थ्री, सेवन, इलेवन और फिफ्टीन। इनका क्या है, आपस में फिर से नॉकआउट होना है, थ्री का सेवन के साथ, इलेवन का फिफ्टीन के साथ। तो यहाँ पर कोई टीम जीत कर आगे निकल जाएगी और फिर से यहाँ पर कोई एक विनर मिल जाएगा हमें। तो ये हमारा था Knockout Cum Knockout, बिल्कुल सिंपल है। अगर आपने नॉकआउट आपको पता है, लीग tournament कैसे होते हैं ये पता है आपको, तो ये वाले tournament इजीली हम समझ सकते हैं। इस वीडियो में आपको ज़्यादा कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है अगर आप पहले वाली दो वीडियो अच्छे से आपने देखी हुई है। तो नेक्स्ट इसमें हम करेंगे Knockout Cum League tournament के बारे में। तो फिर से हम यहाँ पर सिक्सटीन टीमों का ही एग्जाम्पल मैं ले रही हूँ। इनको चार यहाँ पर ग्रुप में बांटा हुआ है फिर से। तो अगेन यहाँ पर फिर से वही चीज़ है, नॉकआउट मैच करवाया जाएगा ग्रुप में, इनका चार चार टीमें रहेंगी, ठीक है। जो यहाँ पर ग्रुप में टीमें रहेगी ये टू की पावर की फॉर्म में, टू फोर एट सिक्सटीन। तो नंबर ऑफ टीमों को देखते हुए हम इन ग्रुप में जितनी टीमें रखेंगे वो वो हम यहाँ पर टू की पावर की फॉर्म में रख सकते हैं। टू टीम, दो दो टीमों का ग्रुप भी बना सकते हैं, चार चार टीमों का भी, आठ आठ का भी, और दो की पावर की फॉर्म में हम टीमों का ग्रुप बना सकते हैं। हम नंबर ऑफ टीम को देखते हुए इसका ग्रुप बनाते हैं। तो हमने यहाँ पर चार चार टीमों का ग्रुप बनाया हुआ है, क्योंकि सोलह हमारे पास है तो हमें चार चार यहाँ पर इजी हो जाता है। तो इसी तरह से फिर से अगेन हमने नॉकआउट मैच करा दिया, हर ग्रुप के अंदर कोई एक एक टीम विनर हो जाएगी। चार टीमें हमारे पास फिर यहाँ पर विनर हो जाएगी हर ग्रुप की। इनका हम लीग tournament करवाएंगे। अब जो भी जीती हुई टीमें हैं इनका लीग tournament होगा यहाँ पर, जैसे थ्री है, सेवन, इलेवन, फिफ्टीन, ये हमारे पास नॉकआउट के अंदर जीती हुई है और इनका अब लीग tournament होगा। हम यहाँ पर स्टेयरकेस मेथड से लीग tournament कर रहे हैं, आप कोई भी मेथड यूज कर सकते हैं। हमने लीग के अंदर पढ़ा हुआ है साइक्लिक मेथड था, टेबुलर मेथड और स्टेयरकेस मेथड। तो मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ स्टेयरकेस मेथड, जिसके अंदर अब देखिए तीन का मैच होना है हर एक टीम के साथ, तो थ्री का मैच सेवन के साथ, थ्री का थ्री के साथ तो नहीं हो सकता, तो थ्री का पहले सेवन के साथ, थ्री का इलेवन के साथ, फिर थ्री का फिफ्टीन के साथ, और उसके बाद अब सेवन का मैच हर एक टीम के साथ, अब थ्री का मैच सेवन का थ्री के साथ होना था, तो ये ये यहाँ पर ऑलरेडी हो चुका है सेवन का थ्री के साथ। तो यहाँ पर हर एक टीम का मैच दूसरी टीम के साथ एक बार जरूर होता है। तो सेवन का मैच जो है वो थ्री के साथ ऑलरेडी हो चुका है, तो सेवन का यहाँ पर इलेवन के साथ और सेवन का फिफ्टीन के साथ।
अब फिफ्टीन का मैच इन सभी टीमों के साथ में होना है तो फिफ्टीन का थ्री के साथ ऑलरेडी हो चुका है, फिफ्टीन का सेवन के साथ भी हो चुका है, तो यहाँ पर इलेवन और फिफ्टीन का मैच होना है। तो ये हमारे पास एक स्टेयर बन जाती है इस तरह से। ये स्टेयर केस मेथड से हमने यहाँ पर इसका एक बना लिया है फिक्चर। अब हम देखते हैं इसमें नंबर ऑफ राउंड कितने होने हैं। अब हम, अब हमने इनका मैच भी तो करवाना है, तो नंबर ऑफ राउंड कितने होते हैं, तो इसका फार्मूला है एन माइनस वन, लीग के लिए है ये, ठीक है। ये लीग के लिए नंबर ऑफ राउंड कितने निकलेंगे सिंगल लीग के लिए, तो एन माइनस वन, तो फोर माइनस वन, तो थ्री इसमें राउंड होंगे। तो ये हमारे पास एक टेबल इस तरह से बना, बनाया हुआ है मैंने, ये round one, round two, round three. अब राउंड वन के अंदर किनका मैच होना है, तो हम इस तरह से इनको देखिए डायगोनली लेते हैं। थ्री और फिफ्टीन का मैच होगा राउंड वन में सबसे पहले, और फिर सेवन और इलेवन का होगा। और दूसरे राउंड के अंदर फिर ये दूसरी स्टेज से हम देखते हैं इस तरह से पहले होगा तीन का ग्यारह के साथ मैच होगा दूसरे राउंड में, ठीक बिल्कुल यहाँ पर तीन का ग्यारह के साथ मैच होगा। अब उसके बाद अगर यहाँ पर हमें एक और टीम चाहिए तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं फिर से इलेवन और फिफ्टीन का मैच होगा। फिर उसके बाद तीसरे राउंड में यहाँ देखिए थ्री और सेवन का मैच होगा, और उसके बाद इससे आगे हम चलते हैं सेवन और फिफ्टीन का मैच होगा। तो इस तरह से ये स्टेयरकेस मेथड हमने किया हुआ है पिछली लीग वाली वीडियो के अंदर। तो ये हमारे पास यहाँ पर मैच हो जाएंगे और इनमें से जो भी यहाँ पर जीत जाएगा वो विनर हो जाएगा। Number one, number two, number three हमें पॉइंट के बेस पर ये निकल जाएंगी। लीग के अंदर जैसा आपको पता ही है कि जो भी टीम यहाँ पर ज़्यादा पॉइंट ले लेगी वो यहाँ पर विनर हो जाती है। अब इनमें से जो भी टीम ज़्यादा मैच जीत जाएगी उनको ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे और वो विनर बन जाएगी। अब पॉइंट देखिए कैसे दिए जाते हैं। जो टीम यहाँ पर विनर होती है तो उसे टू पॉइंट मिलते हैं, जो हार जाती है तो उसके ज़ीरो पॉइंट, अगर मैच ड्रॉ हो जाता है तो वन पॉइंट मिलते हैं। तो इस तरह से पॉइंट सिस्टम से लीग के अंदर यहाँ पर विनर निकाले जाते हैं। तो ये तो था Knockout Cum League, ठीक है। इसमें पहले नॉकआउट मैच हुआ और उसके बाद फिर विनर का यहाँ पर लीग मैच हुआ। फिर उसके बाद है League Cum League. अगेन यहाँ पर हम सिक्सटीन टीम का एग्जाम्पल ले रहे हैं। इसके अंदर क्या होगा, पहले लीग tournament होंगे और जो भी टीम यहाँ पर जीत जाएगी उनका फिर से यहाँ पर लीग tournament द्वारा मैच यहाँ पर करवाया जाएगा। तो इसमें अगेन यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इनको ग्रुप में डिवाइड कर देंगे। चार चार टीमों को हम ले रहे हैं। इनका पहले क्या होगा, देखिए ग्रुप ए के अंदर स्टेयरकेस का ही मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ। यहाँ पर लीग के द्वारा मैच होगा। ग्रुप वन के अंदर यहाँ फोर टीम है, वन टू थ्री फोर, इसमें फाइव सिक्स सेवन और एट।
ये नाइन, टेन, इलेवन और ट्वेल्व, ये थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन। तो चार चार टीमें यहाँ पर है। अब देखिए वन का मैच इन सभी टीमों के साथ होना है तो वन का टू के साथ, वन का थ्री के साथ, वन का फोर के साथ, उसी तरह टू का थ्री के साथ, टू का फोर के साथ, क्योंकि टू का टू के साथ नहीं हो सकता और टू का वन के साथ ऑलरेडी हो चुका है, क्योंकि हर टीम का दूसरी टीम के साथ एक बार मैच होना है। तो उसी तरह से थ्री का फिर फोर के साथ, क्योंकि थ्री का यहाँ पर टू के साथ हो चुका है और थ्री का वन के साथ भी हो चुका है। तो इस तरह से हम यहाँ पर स्टेयरकेस के माध्यम से हम क्या करते हैं, ग्रुप ए के अंदर भी मैच करवा देंगे। और इसमें भी देखिए ग्रुप बी के अंदर हम पाँच का मैच छः के साथ, फाइव का सेवन के साथ, फाइव का एट के साथ, फिर सिक्स का सेवन के साथ और सिक्स का एट के साथ और सेवन का एट के साथ, यानी सभी टीमों का मैच दूसरी टीम के साथ यहाँ पर हो जाता है। और हर ग्रुप के अंदर इस तरह से ही हम क्या करेंगे, मैच यहाँ पर करवा देंगे। और इसी तरह से यहाँ देखिए राउंड वन के अंदर इनका मैच होगा, वन का फोर का के साथ और टू का थ्री के साथ, यहाँ पर ये देख सकते हैं आप। और राउंड टू के अंदर वन का थ्री के साथ और थ्री का फोर के साथ, वन का थ्री के साथ और फिर हम लास्ट से चलते हैं थ्री का फोर के साथ, फिर वन का टू के साथ और टू का फोर के साथ। इसी तरीके से हम हर ग्रुप के अंदर इनका मैच करवा देंगे और जो भी विनर हो जाएगी, अब इन, इनकी यहाँ पर कोई एक एक विनर हो जाएगी। अब इनमें से देखिए मान लीजिए टीम नंबर फोर के ज़्यादा पॉइंट हो जाते हैं और ये जीत जाती है, बी के अंदर सेवन विनर है और इलेवन के अंदर, सी के अंदर इलेवन और ग्रुप डी के अंदर फिफ्टीन, टीम नंबर फिफ्टीन यहाँ पर विनर हो जाती है। और इनका द्वारा से लीग tournament यहाँ पर होगा। यहाँ पर देखिए फोर, सेवन, इलेवन और फिफ्टीन है हमारे पास। फोर, फोर का मैच फिर इन सभी टीमों के साथ सेवन, इलेवन और फिफ्टीन के साथ होगा, फिर सेवन का इन सब के साथ, फिर इलेवन और फिफ्टीन का, इन सब का मैच एक दूसरे के साथ हम स्टेयरकेस के द्वारा यहाँ पर दोबारा से यहाँ पर क्या हो गया, लीग tournament का यूज हमने कर लिया। तो League Cum League यानी कि पहले लीग होगा, जो भी जीत कर टीम निकल कर आगे आ जाएगी और उनका फिर से लीग tournament यहाँ पर हो जाएगा। तो इस तरह से अगेन इनका मैच यहाँ पर करवा देंगे। और जो भी टीम विनर हो जाएगी, जिन भी टीमों के इसमें अब ज़्यादा पॉइंट हो जाएंगे, तो हम team number one, two, first, second, third यहाँ पर निकाल सकते हैं इजीली। है League Cum Knockout, इसमें पहले लीग मैच होंगे और जो भी टीम विनर होगी उनका नॉकआउट मैच यहाँ पर करवाया जाएगा। इसमें भी अगेन सिक्सटीन टीमों का ही एग्जाम्पल ले रही हूँ, जिसमें हम क्या करेंगे, चार ग्रुप में इनको बांट देंगे और अगेन हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, चार चार टीमों को ले रहे हैं हर ग्रुप के अंदर। आप चाहे तो और भी यहाँ पर ले सकते हैं। टू की पावर की फॉर्म में हमें लेनी होती है ग्रुप में टीमें, टू, फोर, जैसे एट है, सिक्सटीन है, टू की पावर की फॉर्म में ही हम ग्रुप के अंदर नंबर ऑफ टीम को लेंगे। हम यहाँ पर चार ही टीमों को ले रहे हैं हर ग्रुप के अंदर। तो इनका क्या है, लीग मैच होगा फिर से, जैसा हमने अभी पहले पढ़ा, लीग मैच हर ग्रुप के अंदर होगा।
और जो भी टीमें यहाँ पर जीत जाएंगी फिर उनका यहाँ पर नॉकआउट मैच होगा। जैसे फोर सेवन इलेवन फिफ्टीन है, अब इनका क्या है नॉकआउट मैच यहाँ पर होगा, फोर का सेवन के साथ, इलेवन का फिफ्टीन के साथ, और फिर जो जो आगे जीत कर निकल जाएगी उनका फिर से मैच होगा और सेवन यहाँ पर विनर हो जाएगी। इस तरह से हम यहाँ पर लीग कम नॉकआउट मैच करवा देंगे। इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है FIFA world cup. FIFA world cup के अंदर थर्टी टू टीमें क्वालिफाई होती है, जिसके अंदर आठ ग्रुपों में बांटकर टीमों का लीग tournament पहले करवाया जाता है और जो भी टीमें जीतती है उनका फिर नॉकआउट मैच करवाया जाता है। तो ये था combination tournament. इसके चार टाइप हमने यहाँ पर आज डिस्कस किए। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। काफ़ी सिंपल था ये, जिसको भी नॉकआउट और लीग tournament समझ में आ गया तो ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे।